हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं shikha और आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Veer Bahadur Singh Purvanchal university B.Ed 4th semester का जो हमारा ऑप्शनल पेपर है health and physical education का। जो आज का हमारा topic है वो है infectious disease या फिर इसको हम लोग कह सकते हैं communicable disease. आज हम लोग इस वीडियो में जो है जानने की कोशिश करेंगे कि क्या होता है infectious disease, किसको कहेंगे हम communicable disease. तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, जो लोग भी इस चैनल पे नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जो नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आप लोग को जल्द से जल्द प्रोवाइड हो सके। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि क्या होता है infectious disease. Infectious word से जो है एक क्लियर कट आइडिया जो है पता चल जा रहा है कि क्या होता है इन्फेक्शियस मीन्स infection. मीन्स अगर इसकी हम लोग हिंदी में बात करें तो उसका मतलब होता है संक्रमण। तो वो सारी डिजीजेस, वो सारी बीमारियां जो कि किसी भी चीज़ के संक्रमण की वजह से होती हैं हमारे ह्यूमन बीइंग में, तो उसको कहते हैं हम infectious disease. उनके एक दूसरे में जाना, स्प्रेड होने का जो मेन रीज़न होता है, कारण होता है, वो होता है पैथोजेंस का infection. तो ये होता है हमारा infectious disease, जिसको हम लोग कहते हैं communicable disease. अब हम लोग जो है बारी बारी से देखेंगे कि हमारा जो infectious disease है उसका सोर्स क्या है, चैनल क्या है और मोड ऑफ infection क्या है। तो हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस किया कि किसको कहेंगे हम infectious disease. मीन्स जो वो सारी डिजीजेज जो infection के थ्रू होती हैं उसको कहते हैं हम infectious disease. अब हम लोग जो है नेक्स्ट बात करेंगे सोर्सेज ऑफ the infections. ये जो infectious disease है, जो उसके पैथोजन है, उनका infection का सोर्स क्या है, कैसे किस किस चीज़ से जो है infection जो है एक ह्यूमन बीइंग से दूसरे ह्यूमन बीइंग तक स्प्रेड करता है। तो जो हमारा infection का सोर्स है वो है ह्यूमन बीइंग। ये ज़रूरी नहीं कि सिर्फ जो है मॉस्किटो से या फिर अदर एयर से, वाटर से ही infection फैलता है, बल्कि जो हमारा ह्यूमन बीइंग जो है बीमारियों से ग्रसित है उसके थ्रू भी जो है infection फैल सकता है अगर कोई हेल्दी पर्सन उसके कांटेक्ट में आता है। तो यहाँ पे जो मेजर सोर्स ऑफ infection है वो है डिजीज्ड ह्यूमन बीइंग, एयर हो गया, water, food, animal, insect and mosquitoes और हाउस फ्लाइज। इतने सारे चीज़ें जो है, ये सारी चीज़ें जो हैं वो मेडिएटर का काम करती हैं, जिसके थ्रू हमारा infection disease का वो स्प्रेड होता है लार्जर अमाउंट में। अब हम लोग जो है डिस्कस करेंगे चैनल ऑफ the infections.
मीन्स जो पैथोजन है, जो हमारा वायरसेस हैं, बैक्टीरिया हैं, ये सारे पैथोजन किस चैनल के थ्रू जो है ह्यूमन बॉडी में इंटर करते हैं। तो जो मेन जो इसका पहला चैनल है वो है हमारा स्किन। मीन्स हमारी स्किन जो है एक चैनल की तरह जो है बिहेव करती है, जिसके थ्रू जो है हमारा पैथोजन, बैक्टीरिया, वायरसेस, ये फंगस हमारे बॉडी में जो है इंटर करते हैं। जैसे कि ट्यूमर हो गया, heart swelling, tetanus and itching, ये सारी चीज़ें जो है, इन सारी चीज़ों, ये जो डिजीज़ेज़ हैं, इनके जो पैथोजन होते हैं वो किसके थ्रू इंटर करते हैं, हमारी बॉडी के स्किन के थ्रू। और जो इंसेक्ट बाइटिंग होती है, इसका जो बहुत सारे ऐसे इंसेक्ट होते हैं जो कि बहुत सारे जो है पैथोजन को अपने अंदर रखते हैं। जब इंसेक्ट बाइटिंग मीन्स मच्छर या फिर कोई इंसेक्ट है उसके काटने से जो है कोई अगर डिजीज़ होती है तो वो किसके थ्रू होती है, वो पैथोजन किसके थ्रू जो है हमारी बॉडी में इंटर करता है, स्किन के द्वारा। तो ये एक मेन चैनल जो है हमारा स्किन है जिसके थ्रू जो है हमारे बॉडी में infection फैलता है। जो इंसेक्ट बाइटिंग है उसमें मलेरिया डिजीज़ जो है हो सकती है, येलो फीवर हो सकता है और प्लेग हो सकता है। तो हमारा ये स्किन की वजह से जो है एक चैनल जो है प्रोवाइड कराता है जिसके थ्रू हमारा infection जो है हमारे बॉडी में फैलता है। जो नेक्स्ट जो है चैनल ऑफ infection है वो है हमारा इनहेलेशन। मीन्स हमारे नाक के द्वारा या फिर मुंह के द्वारा जो है कोई भी पैथोजन या बैक्टीरिया हो सकता है, वायरसेस हो सकते हैं, किसी भी टाइप का पैथोजन हमारे इनहेलेशन के थ्रू भी जो है हमारे बॉडी के अंदर जा सकता है। तो इनहेलेशन भी जो है एक मेन चैनल हो सकता है किसका, infection का। यहाँ पे स्पिटल, प्लेगम और ये म्यूकस फ्रॉम the nose, जो भी हमारे नोज से जो है म्यूकस निकलता है वो सारी चीज़ें जो है कंटेन क्या करता है, हमारा जो है पैथोजन को जो है कंटेन करता है। अगर ये सारी चीज़ें जो है किसी पर्सन के कांटेक्ट में आती हैं तो वो infection को फैला सकती हैं। इसमें जैसे एग्जांपल में डिजीज़ का हो गया इन्फ्लुएंजा और कफ। फॉर एग्जांपल अगर किसी को कफ हुआ है, अगर वो जो है किसी के सामने जो है छींक देता है तो बहुत सारे वाटर ड्रॉपलेट्स जो है हमारे एटमॉस्फेयर में फैल जाते हैं। जो भी पर्सन उसके कांटेक्ट में आता है वो infection हो जाता है उसको भी, और वो किससे जो है ग्रसित हो जाता है, कफ से। तो यहाँ पे वो जो ड्रॉपलेट्स हैं वो किसके थ्रू अंदर गए उसके बॉडी में, नाक के द्वारा या फिर मुंह के द्वारा, मीन्स इनहेलेशन के थ्रू जो है उसके अंदर infection हुआ, तो चैनल हुआ उसका क्या, इनहेलेशन। तो यहाँ पे एक ये मेजर जो है इनहेलेशन जो है चैनल जो है बन जाता है किसका, infection का।
अब हम लोग जो है तीसरी जो चैनल है उसकी बात करेंगे, इंजेशन। मीन्स खा जाते हैं हम इन जो है पैथोजन को अपने मुंह द्वारा, जो है पैथोजन हमारे मुंह द्वारा हमारे बॉडी में इंटर कर जाता है, तो उसको हम लोग कहते हैं इंजेशन। इसमें जो है डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में जो है ये जाता है और infection जो है फैलाता है, जैसे कि इन्फेक्टेड फूड हो गई, ड्रिंक्स हो गए, और ये इन्फेक्टेड फूड और ड्रिंक्स जो होते हैं ये जो है बहुत ज़्यादा infection को जो है क्रिएट करते हैं, स्प्रेड करते हैं हमारे ह्यूमन बीइंग में, और ये बहुत तेज़ी से जो है फैलता है। अगर हम लोग एग्जाम्पल में बात करें तो ये हो गया कॉलरा एंड डिसेंट्री। ये जो है दो डिजीज़ हैं जो कि मेजर रोल प्ले करती हैं जो है किसके थ्रू, इंजेशन के थ्रू। बहुत सारे ऐसे कंटामिनेटेड और इन्फेक्टेड फूड होते हैं, ड्रिंक्स होते हैं जो कि बहुत सारे पैथोजन को कंटेन करते हैं। अगर वो फूड और ड्रिंक्स कोई जो है पर्सन इंजेस्ट कर लेता है, उसकी बॉडी में डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में चला जाता है, तो infection उससे कॉज हो सकता है। अब जो नेक्स्ट बात आती है हमारे communicable disease में, infectious disease में, वो आती है बात मोड ऑफ infection, कैसे जो है infection होता है। तो ये जो है तीन टाइप का है, डायरेक्ट मोड और इनडायरेक्ट मोड या फिर बाय कैरियर। तो यहाँ पे जो है हम लोग डायरेक्ट मोड की फर्स्टली बात करेंगे। जब कोई इन्फेक्टेड पर्सन, कोई एग्जाम्पल कोई अगर डिजीज्ड पर्सन है, अगर उसके डायरेक्ट कांटेक्ट में कोई हेल्दी पर्सन आ रहा है तो उसको अगर infection होता है तो उसको कहते हैं कि इसका मोड ऑफ infection जो है वो डायरेक्ट मेथड से हुआ है। मीन्स जो डिजीज्ड पर्सन है और जो हेल्दी पर्सन वो किससे डायरेक्ट कांटेक्ट में आए, जिसके थ्रू infection जो है स्प्रेड हुआ from one person to another person. तो ये हमारा हो गया क्या, डायरेक्ट मोड। यहाँ पे किसी भी टाइप का मीडिएटर या फिर जो है किसी टाइप का कैरियर नहीं प्रेजेंट होता है, इसी वजह से इसको हम लोग क्या कहते हैं, कॉन्टैक्ट infection. यहाँ पे ये डायरेक्ट जो mode of transmission of pathogen है या फिर infection कह सकते हैं, वो किसके थ्रू होता है, हैंड के थ्रू या फिर फिंगर के थ्रू। अगर आप किसी से हैंड शेक करते हैं या फिर फिंगर जो है टच में आती है डिजीज पर्सन की और हेल्दी पर्सन की, तब ये जो है जो infection होता है ये डायरेक्ट मेथड से होता है। इसमें जो मेनली डिजीज़ आती हैं जो कि डायरेक्ट मोड में आती हैं वो क्या है, spread cholera, dysentery and typhoid disease. ये तीनों डिजीज़ जो हैं वो डायरेक्ट मोड ऑफ infection में आती हैं। मीन्स इसमें जो है एक डिजीज पर्सन और एक non disease person directly contact में आते हैं किसी भी मीडिएटर के बिना, तब उसको infection जब फैलता है तो उसको कहते हैं हम डायरेक्ट मोड ऑफ infection. अब आइए जो है बात कर लेते हैं इनडायरेक्ट मोड ऑफ infection की। यहाँ पे जो डिजीज पर्सन है और जो हेल्दी पर्सन है उसके बीच में कोई डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं होता है, बल्कि तीसरे चीज़ की वजह से जो है ये infection जो है एक बॉडी से दूसरे बॉडी में फैलता है। जैसे कि कोई भी किसी भी टाइप का पैथोजेनिक कंटामिनेशन अगर किसी आर्टिकल पे है या फिर किसी टॉयज पे, जैसे खिलौना हो गया, बुक हो गई, स्लेट हो गया, पेंसिल हो गया, तब अगर जो है इसके थ्रू जो है अगर कोई infection का स्प्रेडिंग होता है तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, इनडायरेक्ट मोड। मीन्स अगर जो है कोई डिजीज पर्सन आर्टिकल का, टॉय का, बुक का, स्लेट का, पेंसिल का या फिर कोई और चीज़ का जो है यूज़ किया हुआ है तो उसके अंदर से जो पैथोजेंस हैं वो इस चीज़ पे जो है स्टे कर जाएंगे, और जब भी जो है हेल्दी पर्सन इन सारी चीज़ों के कांटेक्ट में आएगा तो उसको जो है रिस्क होगा किसका, infection का, infection ऑफ अ डिजीज़ तक का। तो इसको हम लोग कहेंगे इनडायरेक्ट मोड ऑफ infection. अब जो है हम लोग बात करेंगे कैरियर्स की। जो तीसरा हमारा मोड ऑफ infection है वो क्या है, बाई कैरियर्स। इसमें डिजीज़ जो है वो कैरियर्स के थ्रू होती हैं, मीन्स उनको कोई कैरियर चाहिए होता है जिसके थ्रू जो है पैथोजन जो है स्प्रेड करते हैं from one person to another person. ये तीन टाइप्स का होता है, जैसे कि incubation carrier, contact carrier and chronic carrier. Incubation carrier means क्या होता है, अब आइए हम लोग यहाँ पे समझते हैं कि जो हमारा इंक्यूबेशन कैरियर है वो क्या है। तो यहाँ पे इंक्यूबेशन कैरियर मीन्स होता है कोई भी डिजीज्ड पर्सन है, अगर उसके कांटेक्ट में कोई हेल्दी पर्सन आता है तब वहाँ पे अगर उसको infection होता है तो उसको क्या कहेंगे हम, इंक्यूबेशन कैरियर। और कॉन्टैक्ट कैरियर में क्या होता है कि जब एक डायरेक्टली किसी चीज़ के बारे में या फिर किसी इनडायरेक्ट मोड में या फिर डायरेक्ट मोड में अगर वो डिजीज़ पर्सन के या पैथोजन के कांटेक्ट में आता है तब डिजीज़ फैलती है, तो उसको कहते हैं कॉन्टैक्ट कैरियर। और क्रोनिक कैरियर सबसे इम्पॉर्टेंट है यहाँ पे कि क्रोनिक कैरियर क्या होता है। एग्जाम्पल के थ्रू हम लोग इसको जो है समझेंगे कि क्रोनिक कैरियर क्या होता है। तो यहाँ पे क्रोनिक कैरियर का मतलब होता है कि अगर कोई डिजीज पर्सन है, उसके अंदर जो है पैथोजन है और वो डिजीज़ है, बाद में ट्रीटमेंट के बाद वो डिजीज़ जो है उसके अंदर से ख़त्म हो गई, मीन्स वो हेल्दी हो गया, लेकिन फिर भी जो है उसका पैथोजन जो है उसके शरीर के अंदर स्टे कर रहा है इनएक्टिव फॉर्म में, और बाद में जो है वो किसी अदर पर्सन को जो है infection फैला रहा है तो उसको हम लोग कहेंगे क्रोनिक कैरियर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये था हमारा communicable disease या फिर infectious disease. हम लोगों ने डिस्कस किया कि infectious disease क्या होता है, किसको कहेंगे हम, और सोर्सेस ऑफ infection कौन कौन से हैं, चैनल ऑफ इन्फेक्शंस क्या है, जिसमें हम लोगों ने डिस्कस किया स्किन के बारे में, इनहेलेशन के बारे में, इंजेशन के बारे में। लेटर हम लोगों ने डिस्कस किया मोड ऑफ infection, जिसमें हम लोगों ने direct mode, indirect mode, by carriers की बात की। I hope friends आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर फ्रेंड्स ये वीडियो अच्छी लगी हो, नॉलेजफुल लगी हो, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जो नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आप लोग को जल्द से जल्द प्रोवाइड हो सके। वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। Thank you.